फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है, प्रथम दो के बीच जो संबंध है वही संबंध बाद वाले दो के बीच स्थापित करते हुए प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान की पूर्ति कीजिए। फ्रेंड्स, यहाँ हमें इन दोनों में समानता देखनी है। यहाँ पे T और L अपना स्थान बदल रहे हैं, यहाँ देखिए, लेकिन A और E constant है, अतः ये L यहाँ आ जाएगा, A वही रहेगा, T यहाँ आ जाएगा तथा E वही रहेगा, तो इसका आंसर A हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, माँ की वर्तमान आयु बेटी की वर्तमान आयु की 3 गुनी है। माना 12 वर्ष बाद माँ की आयु बेटी की आयु की 2 गुनी हो जाएगी। बेटी की वर्तमान आयु कितनी है? हम यहाँ माँ की आयु को x मान लेते हैं तथा बेटी की आयु को y। यहाँ पे बोला गया है कि माँ की वर्तमान आयु बेटी की वर्तमान आयु की 3 गुनी है, अतः x is equal to 3y, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। 12 वर्ष बाद तो दोनों में +12 हो जाएगा, x + 12 और y + 12। और बोला गया है 12 वर्ष बाद 2 गुनी हो जाती है, बेटी की आयु की 2 गुनी हो जाती है माँ की आयु, तो बेटी की आयु की 2 गुनी, यहाँ पे 12 वर्ष बाद बेटी की आयु की 2 गुनी, अतः x + 12 is equal to 2 into y + 12। इसको सॉल्व करते हैं तब हमें ये वैल्यू मिलती है और हम यहाँ से x की वैल्यू यहाँ पर रख देते हैं और सॉल्व करते हैं तो इसका आंसर 12 आता है, आंसर डी। फ्रेंड्स, इसका मैं सेकंड पार्ट भी बनाऊंगा क्योंकि रीजनिंग और मैथ्स को सॉल्व करने में हमें टाइम लगेगा। तो यह पहला पार्ट है, इसका दूसरा पार्ट भी जल्दी बनाऊंगा। नीचे दी गई श्रृंखला में एक पद लुप्त है, लुप्त पद का पता लगाइए। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें ऐसे क्रम में जाते जाना है, M से O, O से R, R से T, T से W। यहाँ हम देखते हैं कि दोनों के बीच में +2 का गैप है और U और R के बीच में भी +2 का गैप, +3 का गैप है। फिर R और T के बीच में +2 का गैप है, T और W के बीच में +3 का गैप है। ऐसे करते करते +2 +3 +2 +3 करते करते W plus 2 करेंगे तो हमें Y मिलेगा तथा 3 5 7 ये विषम संख्याएं हैं। ये विषम होते होते आगे जाएंगी तो 11 के बाद विषम संख्या 13 आएगी तथा V से U में -1, यहाँ हम एक एक वर्ड पीछे जाते जाते जाएंगे तो हमें R के बाद -1 करेंगे तो Q प्राप्त होगा, अतः हम लोग का आंसर Y 13 Q होगा। फ्रेंड्स, आगे के क्वेश्चन 4 और 5 इस जानकारी से बनेगा। ये दिया गया है सूचना हमें कि P into Q का अर्थ है P Q का पिता है, P minus Q का अर्थ है P Q की बहन है, P plus Q का अर्थ है P Q की माँ है, P भागित Q का अर्थ है P Q का भाई है। अतः इस संबंध में यह क्या होगा, तो यहाँ पे बोला जा रहा है B plus Q B plus D, मतलब यहाँ पे इस अवधारणा के अनुसार P plus Q मतलब P Q की माँ है, तो B plus D B D की माँ है। फ्रेंड्स यहाँ पे B आएगा, सॉरी यहाँ पे B आएगा और यहाँ पे D आएगा। तो इस अवधारणा के अनुसार B D की माँ है। हम लोग पिता पुत्र या पुत्री के बीच के रिलेशन को एरो से दिखाते हैं, नीचे के एरो से दिखाते हैं, तथा भाई बहन के एरो के बीच के रिलेशन को इस वाले एरो से दिखाते हैं। अतः बी डी की माँ है, बी डी की माँ है। ये इतना हो गया एक अवधारणा। अब इसमें बोला गया है D into M, मतलब D into M मतलब मल्टीप्लाई मतलब पिता है, मतलब यहाँ पे डी एम का पिता है, तो यहाँ डी एम का पिता है मतलब यहाँ पे डी होगा, डी एम का पिता है, फिर एम भागित एन मतलब यहाँ पे डिवाइड का भाई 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 का रिलेशन है, डिवाइड मतलब भाई का संकेत है, तो एम और एन भाई हो जाएंगे। तो यहाँ पूछा गया है एम का बी से संबंध क्या है? तो यहाँ पे एम का बी से, हमें एम का बी से संबंध देखना है। यहाँ एम का बी से संबंध हो जाएगा, यह इसका पोता हो जाएगा, बी का पोता हो जाएगा। यहाँ दिख रहा है देखिए, बी का बी पिता हो गया डी का, डी पिता हो गया एम का, तो एम भाई हो गया एन का। अच्छा, अतः एम बी का पोता हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5, निम्न में से कौन प्रदर्शित करता है कि आर एम की भतीजी है? यहाँ पे भतीजी के रिश्ता को बताया है, मतलब भतीजी मतलब लड़की है। ऐसे प्रश्न को ऑप्शन से सॉल्व करते हैं। अतः हम अवधारणा में देखेंगे कि किसमें किसमें मिलाव के संबंध दिया गया है। तो एक प्लस वाले चिन्ह में माँ का संबंध दिया गया है तथा भाग वाले चिन्ह में भाई सॉरी तथा माइनस वाले चिन्ह में बहन का संबंध दिया गया है। अतः आर और आर के बाद माइनस या प्लस का चिन्ह आना चाहिए। फ्रेंड्स, इसका मैं अच्छे से एक्सप्लेन अपने रीजनिंग के टॉपिक में करूंगा, ब्लड एंड रिलेशन के। अभी इसको सिर्फ हम लोग सॉल्व करने के लिए देखते हैं। तो यहाँ बोला गया है आर के बाद माइनस या प्लस होना चाहिए, तो इसमें सिर्फ ऑप्शन सी में दिख रहा है, तो यही इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 6, यदि इरेजर को स्केल, स्केल को शार्पनर, शार्पनर को पिन, पिन को बैग तथा बैग को पेंसिल कहा जाता है तो एक व्यक्ति किससे मिटाएगा? फ्रेंड्स, यहाँ इरेजर को स्केल कहा गया है, साफ साफ लिखा है देखिए, इरेजर को स्केल कहा गया है और पूछा गया है कि किससे मिटाया जाएगा, तो हम लोग इससे स्केल से मिटाएंगे। कथन, सभी एसी डीसी है, सभी एसी डीसी है, सभी एसी डीसी है, मतलब एसी अंदर में रहेगा, डीसी के अंदर में रहेगा। तथा और दिया है कुछ डीसी एसी है, कुछ डीसी एसी है, मतलब यहाँ पे दिख रहा है कुछ डीसी एसी है, ये अंदर वाला एसी है। सभी ईसी वाई वाई है, सभी ईसी मतलब वाई वाई बाहर में हो जाएगा, वाई वाई के अंदर में अपना ईसी आ जाएगा। तो निम्न में से कौन सा उदाहरण और निष्कर्ष दिया नीचे में, कुछ एसी ईसी है, कुछ एसी ईसी है, गलत है, एसी ईसी से टच नहीं कर रहा है तो ये बिल्कुल गलत हो गया। कुछ वाई वाई डीसी है, कुछ वाई वाई डीसी है, हाँ बिल्कुल सही, क्योंकि यहाँ टच कर रहा है। कोई एसी ईसी नहीं, कोई एसी ईसी नहीं, ये भी सही है। सभी डीसी एसी है, सभी डीसी एसी है, ये गलत है क्योंकि सभी एसी डीसी है, ना कि डीसी एसी। अतः यहाँ हमारा आंसर 2 और 3 होगा, जो ऑप्शन में नहीं दिया है, लेकिन इसका आंसर ऑप्शन बी भी हो सकता है। देखते हैं कि आयोग इसका आंसर क्या लेता है। क्वेश्चन नंबर 8, दो शहर ए व बी 125 किलोमीटर की दूरी पर है। एक व्यक्ति पी शहर ए से शहर बी की ओर सुबह 7:30 बजे 25 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से और व्यक्ति क्यू शहर बी से ए की तरफ 7 बजे 30 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलते हैं। वो एक दूसरे से कितने बजे मिलेंगे? यहाँ पर दो शहर है ए व बी, उनके बीच 125 किलोमीटर की दूरी है और पी 25 किलोमीटर पर आवर की गति से 7:30 बजे बी की तरफ जा रहा है तथा क्यू बी से ए की तरफ 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 7 बजे आ रहा है। अतः बी आधे घंटे में 15 किलोमीटर की दूरी तय करेगा। अब यहाँ पे ये 7:30 बजे तक पहुँच जाएगा, तो ये जो बची दूरी है 110 किलोमीटर हो जाएगा। ये जो बची दूरी है 110 किलोमीटर हो जाएगा। तो हमारा सूत्र होता है चाल बराबर दूरी बटे समय, लेकिन यहाँ पे दोनों चाल विपरीत है, एक ही दिशा में नहीं है, अतः चाल हमारा जुड़ जाएगा। तो चाल 25 प्लस 30 55 हो जाएगा तथा दूरी हमें 110 किलोमीटर यहाँ से मिल गया। तो चाल बराबर दूरी बटे समय हो जाएगा, चाल बराबर दूरी बटे समय, अतः दूरी का मान हम 110 किलोमीटर रख देंगे तथा समय निकालना है और 55 हम लोग का परिणामी चाल है, तो इसको कटाने से 2 आवर आएगा, अतः 7.5 प्लस 2 our 9.5, sorry 9.5 9.5 ये आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 9, 6 लड़के तथा 2 लड़कियां किसी काम को 6 लड़के तथा 2 लड़कियां किसी काम को 5 दिन में करते हैं, जबकि 13 लड़के और 7 लड़कियां किसी काम को 2 दिन में करती हैं। तो 7 लड़के तथा 3 लड़कियां उसी काम को पूरा कितने दिन में करेंगे? फ्रेंड्स, यहाँ पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए 5 को इसमें अंदर अंदर में मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना और इतना मिल जाएगा, और इसको सॉल्व करने में इतना आ जाएगा। अतः लड़के और लड़कियों दोनों की संख्या बराबर हो जाएगी, तो 6 और 12 8 हो जाएगा। तो 8 आदमी 12 दिन में काम करेंगे, तो एक लड़का कितने दिन में काम करेगा? तो ये 5 गुणित 8 हो जाएगा। अगर ज़्यादा है तो यहाँ पे गुणा हो जाएगा। वैसे ही 7 और 3 10 हो जाएगा, तो 10 मतलब ज़्यादा हो गए, तो कम का मतलब भाग देना हो जाएगा। तो 5/8 में 10 का भाग देंगे तो 4 डेज आंसर आ जाएगा, answer A. Question number 10, यदि p upon q equal to 7 तब p plus q upon p minus q। यहाँ पे p is equal to 7, p is equal to 7 तथा q is equal to 1 दिया है, अतः 7 प्लस 1 यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं, डायरेक्ट वैल्यू रख के आंसर सी निकाल लेंगे। क्वेश्चन नंबर 11, पी तथा क्यू मिलकर किसी काम को 12 दिन में पूरा कर सकते हैं। पी तथा क्यू मिलकर किसी काम को 12 दिन में, पी और क्यू 12 दिन में, क्यू तथा आर 6 दिन में, पी तथा आर 4 दिन में कर सकते हैं। तो तीनों मिलकर काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? फ्रेंड्स, यहाँ हम तीनों का पहले एलसीएम निकाल लेते हैं, एलसीएम 12 आएगा, फिर उनका परिणामी कार्य निकाल लेते हैं। अब हमें तीनों का परिणामी कार्य चाहिए, तो तीनों 12 कार्य को 1 + 2 + 3 12/6 2 दिन में पूरा करेंगे। फ्रेंड्स, इसका मैं अच्छे से एक्सप्लेन अपने मैथ्स की क्लास में करूँगा।
अभी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हम लोग जल्दी जल्दी देख रहे हैं। 12 निम्न में से कौन अंतर व्यक्तिक कौशल में सम्मिलित है? इसका आंसर बी होगा। 13 अंतर्व्यक्तिक कौशल को प्रभावित करने वाले कारक, इसका आंसर डी होगा। 14 इसका आंसर डी होगा। फ्रेंड इसको आप लोग पढ़ लेना। 15 का आंसर डी होगा। 16 का आंसर डी होगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17। पाल के पास कुछ मुर्गियां और कुछ बकरियां हैं। यदि जानवरों के कुल सिर 43 है, जानवरों की सिर 43 तथा कुल 142 पैर है, सिर 43 तथा कुल 142 पैर है, तो पाल के पास कुल कितनी मुर्गियां हैं? फ्रेंड्स मुर्गी के 2 पैर होते हैं तथा बकरियों के 4 पैर होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो निकालना है उसके विपरीत संख्या से सिर में गुणा कर देते हैं। तो हमें मुर्गी निकालना है तो हम लोग बकरी के कितने पैर होते हैं? 4, तो 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 43 गुणे 4 172। अब इसमें जो बड़ा रहेगा उसमें छोटे को घटाते हैं, तो यहाँ पे 172 बड़ा है और उसको पैर में घटा देते हैं 142 में, तो हमें 30 मिल जाएगा। और 30 को 2 से डिवाइड कर देते हैं तो हमें 15 मिल जाएगा। अतः मुर्गियों की संख्या 15 है। फ्रेंड्स ये शॉर्ट ट्रिक है, ये लॉन्ग ट्रिक में बहुत लॉन्ग बनती है। मैंने आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक बताया है। इच्छा इसका अच्छे से एक्सप्लेन मैं अपने मैथ की क्लास में करूँगा। दिए गए कथन को ध्यानपूर्वक पढ़िए। 7 दिनों में मिनटों की संख्या तथा 60 सप्ताहों में घंटों की संख्या। 7 दिन, 7 दिन मतलब एक दिन में 24 घंटा, 7 दिन, और मिनटों की संख्या बोला है तो 60 का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 10,080 आ जाएगा। वैसे 60 सप्ताह मतलब एक सप्ताह में 7 दिन होते हैं तथा एक दिन में 24 घंटा होता है, तो हमें घंटों घंटों की संख्या पूछा है तो इसमें 60 का मल्टीप्लाई नहीं करेंगे तो ये भी 1080 आ जाएगा, 10,080 आ जाएगा। अतः दोनों की मात्राएं बराबर है, ऑप्शन सी। 19 ऐसे कितने एम हैं जिनके पूर्ववर्ती, पूर्ववर्ती मतलब पहले और अनुवर्ती मतलब बाद में, पूर्ववर्ती पहले एम है तथा बाद में एन है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे ये एक एम होगा जिसके पहले एम है बाद में एन है, तथा दूसरा ये इसके भी पहले एम है बाद में एन है, तथा तीसरा ये इसके भी पहले एम तथा बाद में एन है। तो ऑप्शन सी टोटल 3।
क्वेश्चन नंबर 20, 5 सतत विषम संख्याओं A B C D E का औसत 41 है, ए और ई का गुणनफल क्या होगा? तो फ्रेंड्स विषम संख्याओं, अगर विषम संख्याओं के बीच का अंतर बराबर हो तो उनके बीच वाली संख्या ही औसत होती है, तो उनके बीच वाली संख्या ही औसत होती है। तब 41 बीच में होगा तो 41, 43, 45 और पीछे 39 तथा 37, तो यहाँ पे ये A B C D E हो जाएगा। तो हमें पूछा गया है ए और ई के गुणनफल, ए और 37 और 45 को गुणा करेंगे तो 1665 आएगा। यदि किसी स्कूल में 60% छात्र बालक है तथा छात्राओं की संख्या 812 है तो बालकों की संख्या क्या होगी? यहाँ पर बोला जा रहा है कि 60% बालक है तथा तो ऑब्वियसली 40% लड़की होंगी और लड़कियों की संख्या 812 दिया है, तो हम लोग 1% निकाल लेते हैं। 1% हो जाएगा हमारा 812/40, 812/40। तो अब 60% निकालना है, 60% 812/40 गुणित 7, इसको सॉल्व करोगे तो 1218 आंसर आएगा। दो राशियाँ 8:9 के अनुपात में है, यदि उनमें पहली 24 है, पहली 24 है तो दूसरा x मान लेते हैं, तो दूसरी राशि क्या होगी? तो ये 8 24 क्यों हो, कैसे हुआ? तो 8 में 3 का मल्टीप्लाई हुआ है तो 24 हो गया, तो इधर भी 3 का मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 9 तिया 27। किसी संख्या का 2 गुना से कम 15 है, किसी संख्या का 2 गुना 15 से कम है बोल रहा है, सॉरी इसमें 15 से कम है बोला है, किसी संख्या का 2 गुना 15 से कम है, 15 से कम तथा 25 के बराबर है, तब वह संख्या क्या होगी? तो 15 को उधर भेज देते हैं तो 40 हो गया, 40 को 2 से डिवाइड कर देते हैं तो 20 हो गया। क्वेश्चन नंबर 25, वह संख्या जिनका 12.5% 175 सही 1/2 के बराबर है, तो माना वह संख्या x है जिसका 12.5% 12.5% 175.5% के बराबर है। यहाँ हम लोग दशमलव हटाते हैं तो एक जीरो बढ़ जाता है तथा यहाँ दशमलव हटाते हैं तो नीचे में एक जीरो आ जाता है। इसको सॉल्व करने से 1404 आंसर आएगा। Question number 27, question number 27, यदि n और p दोनों विषम संख्याएं हैं तो निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या सम होगी? दो विषम संख्याओं का योग एक सम संख्या होता है। ये बात फ्रेंड्स हमेशा याद रखना, दो विषम संख्याओं का योग एक सम संख्या होता है। तो यहाँ पे बोला गया है n और p दोनों विषम संख्याएं हैं, माना n 1 है तथा p 3 है, क्योंकि 1 3 5 7 ऐसे विषम संख्याएं होती है। तो हम इसको सीधा ऑप्शन से देखते हैं। n के जगह में 1 रखिए तथा p के जगह में 3 रखिए, तो 3 एकम 3 विषम संख्या हो गया, तो इसका ये आंसर नहीं होगा। n plus p यहाँ पे 1 प्लस 3 4, अतः आंसर बी होगा। यहाँ सी में रखेंगे तो n into p 3 plus 2 5, ये भी नहीं होगा, तथा n plus p 4 plus 5 ये भी नहीं होगा, तो आंसर बी सही है। फ्रेंड्स ये अवधारणा दी है, इसको सॉल्व करोगे तो आंसर ए आएगा। 29 में ऐसा दिया है, इसमें बोर्ड मास लगता है bracket of division multiplication addition of subtraction, तो इसका आंसर 46 आएगा। क्वेश्चन नंबर 30, ए बी का मित्र है, ए बी का मित्र है, बी सी का मित्र है, और निष्कर्ष दिया है ए सी का मित्र है। निष्कर्ष दिया है तो यहाँ पे तो बिल्कुल नहीं है, गलत है, लेकिन हो भी सकता है, मित्र हो भी सकता है, ऐसे क्वेश्चन में मित्र हो भी सकता है। तो इसका आंसर ये सत्य तो नहीं आएगा, लेकिन असत्य भी आ सकता है, अनिश्चित भी आ सकता है, अप्रासंगिक भी आ सकता है। इसका निकटतम उत्तर अनिश्चित है, लेकिन आयोग क्या उत्तर लेगा इसको हम लोग देखेंगे। ऐसे क्वेश्चन में आयोग अपनी मर्जी से उत्तर लेता है। क्वेश्चन नंबर 31, एक परीक्षा में सुधीर का स्थान ऊपर से 14वां है, ऊपर से 14वां है, मतलब हमें पता चल गया कि उसके पीछे 13 लोग हैं, तथा पंकज का स्थान नीचे से 18वां है, तथा पंकज का स्थान नीचे से 18वां है, मतलब उसके पीछे 17 लोग हैं। यदि सुधीर का स्थान नीचे से 26वां है, नीचे से 26वां, तो उसके पीछे 25 लोग हैं। तो ऊपर से पंकज का स्थान बताना है, पंकज का स्थान ऊपर से बताना है क्या होगा। तो यहाँ 26 से यहाँ तक आने में, यहाँ 25 तक आने में, 25 तक आने में, सॉरी 14 से 25 तक आने में 7 लोग हैं, प्लस यहाँ 18 के पास आएगा तो एक और जुड़ जाएगा, तो कितना हो जाएगा 14 प्लस 7 प्लस 1 32, 22, सॉरी 22, तो 22 इसका आंसर होगा, 32। क्वेश्चन नंबर 32, एक घड़ी 24 घंटे में 15 मिनट आगे हो जाती है, 24 घंटे में 15 मिनट आगे हो जाती है। इसे दोपहर 12 बजे सही किया जाता है तो 4 बजे 4 AM पर घड़ी में कितना समय होगा? बोला जा रहा है कि 24 घंटे में 15 मिनट आगे हो जाती है, तो एक घंटे में 15/24 गुणित 12 बजे से 4 बजे के बीच 16 घंटा आएगा। तो 15/24 गुणित 16, 3/3 30/3, तो 10 मिनट, मतलब 4:10 इसका आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 33। फ्रेंड्स, ये श्रृंखला दिया गया है, इसमें देखना है कि अगला पद क्या होगा। तो जी से डी जाएंगे मतलब पीछे जा रहे हैं तो -3, फिर डी से एफ जाएंगे मतलब आगे जा रहे हैं +2, फिर सॉरी जी से डी जा रहे हैं तो पीछे जा रहे हैं तो -3, फिर डी से एफ जा रहे हैं, डी से एफ जाएंगे मतलब आगे जा रहे हैं तो +2, फिर एफ से सी जा रहे हैं तो -3, ऐसी एक +2 -3 करते जाएगा और यहाँ पे बी आएगा, तो आंसर बी। नीचे दी गई अक्षर श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सा अक्षर आएगा? फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए दिख रहा है आई और डी के बीच में -5 और डी से वाई, फिर पीछे जाएंगे डी से तो -y तक जाएंगे तो -5 लगेगा, और वाई से टी जाएंगे तो -5, ऐसे ही क्रम चलते रहेगा और जे इसका आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 35, नीचे दी गई अक्षर श्रृंखला में प्रश्नवाचक की जगह में क्या आएगा? फ्रेंड्स, यहाँ पर A B C D E F, sorry 1 minute, sorry friend, इसका आंसर एच आएगा, लेकिन मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया हूँ। इसका आंसर एच आएगा। क्वेश्चन नंबर 35, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 35, यहाँ पे डब्लू से टी, -3 पीछे जा रहे हैं, फिर टी से आर -2, फिर आर से ओ -3, यहाँ पे -3 -2 -3 करते करते जाएंगे और हम लोग का आंसर एच आएगा। फ्रेंड्स ये बहुत ही इजी है। ये जितने भी अल्फ़ाबेटिक सीरीज से क्वेश्चन आते हैं इसको हम लोग टॉपिक वाइज पढ़ेंगे तो अच्छे से क्लियर होगा। यहाँ पे उतने अच्छे से क्लियर नहीं हो पाएगा, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ आप लोग का डाउट्स क्लियर हो जाए तथा आप लोग को आसानी से समझ आ जाए। क्वेश्चन नंबर 36, कथन दिया गया है कुछ खिलाड़ी बहादुर है। यहाँ खिलाड़ी को के से लिखे हैं तो कुछ खिलाड़ी बहादुर, बहादुर को बी से लिखे हैं तो यहाँ पे दिख रहा है बीच में कुछ खिलाड़ी बहादुर हैं। सभी लड़के बहादुर हैं, पूरे लड़कों को बहादुर बोला गया, मतलब लड़के पूरे अंदर में रहेंगे बहादुर के। अब निष्कर्ष दिया गया है कुछ खिलाड़ी, कुछ खिलाड़ी मतलब के लड़के हैं, ये गलत है बिल्कुल। कुछ लड़के खिलाड़ी हैं, कुछ लड़के खिलाड़ी हैं, सॉरी कुछ लड़के खिलाड़ी हैं, तो लड़के तो सिर्फ यहीं तक है, यहाँ इधर नहीं है, तो ये भी गलत है, तो आंसर सी। क्वेश्चन नंबर 37, सभी लड़कियां इंजीनियर हैं। सभी गर्ल्स, गर्ल्स को जी से डिनोट किए हैं, इंजीनियर है। सभी जो गर्ल्स हैं वो क्या है, इंजीनियर हैं, इंजीनियर को ई से डिनोट किए हैं। तथा सभी यात्री लड़कियां हैं, यात्री को वाई से डिनोट किए हैं, लड़कियां बोले तो वो गर्ल्स के अंदर में आ जाएंगी। अब निष्कर्ष दिया गया है सभी इंजीनियर यात्री हैं, सभी इंजीनियर ई यात्री हैं, सॉरी सभी यात्री इंजीनियर हैं, मतलब वाई जो है ई के अंदर में आ गया, वाई जो है ई के अंदर में आ गया। सभी लड़कियां यात्री हैं, सभी लड़कियां यात्री हैं, नहीं यहाँ तो कुछ ही दिखा रहा है, लेकिन सभी यात्री इंजीनियर हैं, तो आंसर ए होगा।
क्वेश्चन नंबर 38, रेनू किसी समस्या को तुरंत समझ सकती है। फ्रेंड इसका आंसर ए होगा, इसको देख लीजिएगा आप लोग। और क्वेश्चन नंबर 39 का आंसर सी होगा, इसको भी आप लोग देख लीजिएगा। सॉरी, इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे बोला गया है प्रश्न, क्या दो अंकों की संख्या विषम है, और कथन दिया गया है अंकों का योग सम है। मान लेते हैं कोई संख्या 1 है, दो संख्या 1 1 है, तो उसको जोड़ते हैं तो 2 आता है, और अगर दो उसको 2 से गुणा करते हैं तो उसका गुणनफल एक सम संख्या आता है, मतलब दोनों कथन सही है। क्वेश्चन नंबर 40, एक बंदर 30 मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ता है। वह पहले मिनट में 15 मिनट चढ़ता है, किंतु दूसरे मिनट में 12 मीटर फिसल जाता है। खंभे के शीर्ष पर बंदर के पहुंचने तक यह प्रक्रिया जारी रहती है। खंभे के शीर्ष तक पहुंचने का समय, तो सबसे पहले बंदर 15 मीटर चढ़ेगा और सॉरी पहले मिनट में बंदर 15 मीटर चढ़ेगा तथा दूसरे मिनट में 12 मीटर फिसल जाएगा। मतलब उसके द्वारा 2 मिनट में, मतलब उसके द्वारा 2 मिनट में 3 मीटर चढ़ा जा रहा है, तो वह 2 मिनट में 3 मीटर चढ़ेगा। ऐसे करते जाएगा तो उसको अभी 15 मीटर चढ़ना है, क्योंकि 15 मीटर के बाद फिर अगले मिनट में जो 1 मिनट में 15 मीटर चढ़ेगा उसके बाद नीचे नहीं आएगा। तो यहाँ पे 3-3 मीटर करते करते वो 5 बार चढ़ेगा तो पहुँच जाएगा 15 मीटर, तो उसको टाइम लगेगा 10 मिनट। इधर भी इसको 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 10 आ जाएगा। लेकिन वो अगले मिनट में पूरा 30 मीटर चढ़ जाएगा, क्योंकि अगले मिनट में नहीं फिसलेगा, तो 11 मिनट आ जाएगा। इधर 15 प्लस 15 30, तो इसका राइट आंसर है 11 मिनट। महेश के पास कुछ सेब है, उसने आधे सेब सुरेश को दे दिए। मान लेते हैं महेश के पास 2 सेब है, उसने एक सेब सुरेश को दे दिया, किंतु सुरेश ने उसे एक सेब को फिर से वापस कर दिया, तो इसके पास फिर उतना ही सेब हो गया। यही क्रम ये 2 से 3 बार दोहराता है। अंत में उसके पास उतने ही सेब हैं जितने कि प्रारंभ में थे, तो उसके पास कितने सेब हो गए, तो 2 ही सेब हो गए, तो इसका आंसर डी आ जाएगा, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 42, यदि n is equal to 7 to the power 95, ऐसे क्वेश्चन में इकाई अंक ज्ञात करने के लिए पावर को 4 से भाग देते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा है, तो 95 को 4 से भाग देंगे तो शेषफल बचेगा 3 तथा 58 को 4 से भाग देंगे तो शेषफल 2 बचेगा। 3 मतलब 7 का 3 बार मल्टीप्लाई तथा 2 का 3 का 2 बार मल्टीप्लाई, तो 243 आ जाएगा और 9 आ जाएगा। तो यहाँ पे माइनस का चिन्ह है तो 243 में 9 को माइनस कर देंगे तो 234 आ जाएगा, मतलब इकाई अंक 4 आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43 फ्रेंड्स, ऐसे को इस क्वेश्चन में ये टाइम थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है, इसीलिए इसमें हम उसकी ऑप्शन से देखते हैं, क्योंकि हम लोग का दोनों का क्रय मूल्य मिलाकर 1350 आना चाहिए। तो 1850 प्लस 775 करेंगे तो 1625 आ जाएगा, लेकिन ऑप्शन सी में जाएंगे तो 1350 आएगा। अच्छा, अतः ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चन को आप ऑप्शन से ही बनाने की कोशिश कीजिए, इससे आपका समय बचेगा। क्वेश्चन नंबर 44, 999 और 4000 के मध्य ऐसे कितने पूर्णांक हैं जो 1 2 3 4 से बनाए जा सकते हैं यदि अंकों की पुनरावृत्ति हो सके दोनों सम्मिलित करते हुए। तो हम लोग 99 के बाद देखते हैं तो 0 में 1000 आ जाएगा, फिर 1001 2 3 4 ऐसे करते करते जाएंगे तो ये इसकी संख्या 25 हो जाएगा। फिर 110 में जाएंगे तो फिर ऐसी करते करते जाएंगे तो इसकी भी संख्या 25 हो जाएगी। यह क्रम 40 तक रहेगा, क्योंकि 4 है तो 40 तक रहेगा। तो इसको ऐड करते जाएंगे करते जाएंगे, प्लस इन दोनों को भी ऐड करेंगे तो हमारा आंसर 376 आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45, श्रेणी के अगले दो पदों को ज्ञात कीजिए। तो यहाँ ए से ई प्लस 4, यहाँ ए से ई प्लस 4 और ई से आई जाते हैं। ई से आई जाने के लिए प्लस 4 किया गया है। E A B C D E plus 4 plus E F G H I I फिर J K L M plus 4, तो एम आ जाएगा। पहला अक्षर यहाँ पे हमारा एम आ जाएगा। फिर वैसे डी एच और एल में देखते हैं तो वहाँ भी प्लस 4 4 करते जाएंगे तो हमारा पी आ जाएगा, तथा बी एफ जे में देखेंगे तो इसमें प्लस 4 करते जाएंगे तो एन आ जाएगा। एक संख्या मिल गया तो दूसरा संख्या ये निश्चित रूप से आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 46, श्रेणी का अगला पद ज्ञात कीजिए। तो हम लोग 6 और 11 के बीच देखते हैं तो 5 का अंतर है, तथा 11 और 5 के बीच 4 का अंतर है। 15 और 18 के बीच 3 का अंतर है, मतलब एक एक कम होते जा रहा है। तो ऐसे 20 यहाँ पे आ जाएगा, 18 और 20 के बीच में 2 का अंतर, मतलब 20 और जो आने वाली संख्या है उसके बीच में 1 का अंतर होना चाहिए, तो 21 आ जाएगा। और 21 और आने वाली संख्या के बीच में 0 का अंतर होना चाहिए, तो वो भी 21 आ जाएगा। तो आंसर सी सही आंसर है। Question number 47, PQRST 5 मित्र हैं, टी एस से छोटा है, टी जो है एस से छोटा है परंतु पी से लंबा है, तो यहाँ पे पी से ऊपर रहेगा तथा टी से नीचे रहेगा, मतलब एस और पी के बीच में रहेगा। तथा आर एस से लंबा है, आर जो है एस से लंबा है तथा क्यू एस से थोड़ा छोटा है और टी से थोड़ा लंबा है, मतलब क्यू दोनों के बीच में आ गया, एस और टी के बीच में। तो पूछा गया है सबसे छोटा और सबसे लंबा कौन होगा, तो सबसे छोटा यहाँ पी होगा तथा सबसे लंबा आर होगा, option A. Question number 48, sorry question number 48, यहाँ पर आई के एम में देखना है, आई के बाद +2, आई के बाद जे के +2 गए तो के आया, तो फिर के के बाद +2 गए तो एल एम एम आया, वैसी पी के बाद क्यू +1 गए जाएंगे तो फिर क्यू के बाद +1 जाएंगे तो आर आ जाएगा। वैसे डी के बाद +3, ये 2 1 3 ऐसे होते जा रहा है, 2 1 3 होते जा रहा है, तो यहाँ पे +3 करते जाएंगे, लेकिन यहाँ पे जी +3 करेंगे तो जे आएगा, जी एच जे जे आएगा, लेकिन यहाँ पे जे ऑप्शन में नहीं, तो ऑप्शन डी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 49, चार मित्र F1 F2 F3 F4 एक कैरम बोर्ड पर खेल रहे हैं। एफ का चेहरा उत्तर की ओर है। फ्रेंड यहाँ पे हम पहले, ये आप सभी को पता है, ये दिशा का नोटेशन है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। यहाँ पे बोला गया है F4 का चेहरा उत्तर की ओर है, मतलब F4 का चेहरा उत्तर, उत्तर मतलब नॉर्थ की ओर है, तथा F1 का चेहरा पश्चिम की ओर है। F1 मतलब इस ओर है यहाँ पे, तथा F1 तथा F2 दोनों सहयोगी है। यहाँ पे F1 और F2 दोनों सहयोगी हैं, सॉरी यहाँ पे F3 हो जाएगा और ये F2 हो जाएगा। F1 तथा F2 दोनों सहयोगी है, किसका चेहरा दक्षिण की ओर है, तो यहाँ पे दक्षिण की ओर F2 का चेहरा हो जाएगा, मतलब ऑप्शन सी, सॉरी यहाँ पे गलत लिया हूँ आंसर, ऑप्शन सी आएगा।
रेत, क्वेश्चन नंबर 50, रेत और लोहे के 1 किलोग्राम मिश्रण में 20% लोहा है, कितना रेत और मिला दिया जाए जिससे कि मिश्रण में लोहा 10% हो जाए। रेत और लोहे के 1 किलोग्राम मतलब 1000 ग्राम में 20% लोहा है, तो 1000 ग्राम का 20% 200 हो गया, 200 ग्राम तथा बचा 20% 200 ग्राम हो तो 80% बचा तो 80% 800 ग्राम हो जाएगा। अब बोला जा रहा है कि कितना रेत और मिला दिया जाए जिससे कि मिश्रण में लोहा 10% हो जाए। तो यहाँ पे हमें रेत को मिलाना है और देखना है लोहा कितना होगा। तो यहाँ पे जो 200 ग्राम दिया है वो 10% दिया है, तो हमें 1800 निकालना है। 1800 मतलब 90%, 1800 मतलब 90%, तो मतलब इसमें 800 में और कितना मिला रहे हैं तो 1000 मिला रहे हैं, तो 1000 मतलब 1 kg। Question number 15, question number 51, किसी पंक्ति में प्रमोद, फ्रेंड्स ये पिछले जो क्वेश्चन किए वही है, बस इसमें दायां बायां दे दिया है, उसमें ऊपर नीचे दिया था। किसी पंक्ति में प्रमोद बाएं से सातवां, बाएं से सातवां मतलब उसके पीछे में 6 लोग हैं, तथा प्रकाश दाएं से नौवां, दाएं से नौवां मतलब उसके पीछे में 8 लोग हैं। दोनों अपनी स्थितियां परस्पर बदल लेते हैं, मतलब प्रमोद प्रकाश के जगह में आ जाता है, प्रकाश प्रमोद के जगह में। अब प्रमोद बाएं से 11वां हो जाता है, प्रमोद जो है बाएं से 11वां हो जाता है, मतलब यहाँ आ जाता है 11वां। तो पंक्ति में कुल कितने लोग हैं, मतलब वो 11 आ गया, तो यहाँ से यहाँ तक 11 हो गया, प्लस यहाँ पे 11वां में उसका 8वां है, तो यहाँ पे 11 प्लस 8 जोड़ देंगे तो 19 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 52 और 53 इस पाई चार्ट से बनेगा। यहाँ पे दिया गया है भोजन के लिए 25%, फूड के लिए 12, ये अलग अलग दिया गया है और कुल राशि दी गई है। तो हम इसको अगले पेज में देखते हैं। परिवार द्वारा भोजन तथा मनोरंजन में संयुक्त रूप से प्रति माह खर्च की गई कुल राशि। तो परिवार में भोजन के लिए 25% तथा मनोरंजन के लिए 9% खर्च किया गया, मतलब 34% टोटल खर्च किया गया है। तो कुल राशि में से 34% निकाल लेंगे, वही हमारा आंसर होगा, आंसर डी। तथा क्वेश्चन नंबर 53 में बहुत ही ईजी है, घर का किराया पूछा है, तो घर का किराया 18% दिया है पीछे में, तो 35,650 का 18% निकालेंगे तो 6,057 आ जाएगा। Question number 54, दी गई श्रृंखला के अगले दो पद ज्ञात कीजिए। ZSW, यहाँ पे फ्रेंड देखिए यहाँ पे दो श्रृंखला बन रही है, Z से W, W से T, T से Q तथा Q से जो आगे आएगी वो संख्या यहाँ पर। वैसे नीचे में S से O, O से K, K से G तथा G से आगे आने वाली संख्या। तो यहाँ Z से W जाते हैं तो Z से W मतलब पीछे जा रहे हैं -3, फिर W से T जा रहे हैं मतलब फिर पीछे जा रहे हैं तो -3, ऐसी माइनस माइनस करते करते यहाँ पे N आ जाएगा। तथा S से O जाएंगे मतलब फिर पीछे जा रहे हैं तो -4 जा रहे हैं, इसमें -4 करते करते जाएंगे तो C answer A आ जाएगा, NC आ जाएगा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 55, यदि हिंदू को किसी सांकेतिक भाषा में इतना लिखा जाता है तथा मैन को इतना लिखा जाता है, उसी सांकेतिक भाषा में इंडियन को क्या लिखा जाएगा? फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चन में देखते हैं कि कौन सा वर्ड कॉमन है। तो यहाँ देखिए एन दिख रहा है दोनों में कॉमन, और एन दिया है यहाँ भी दो और यहाँ भी दो, मतलब वो उसी नियम को पालन करते हुए यहाँ भी बनेगा। तो यहाँ पे देखिए IND यहाँ पे दिया है, हिंदू में देखिए IND दिया है, तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट यहाँ से रख देते हैं 1 2 5 1 2 5 तथा आई के जगह में 1 दिया है तथा ए की जगह में 3 दिया है तथा एन के जगह में 2 दिया है, तो आंसर हो जाएगा बी। फ्रेंड्स मैं बहुत जल्दी मैथ्स तथा रीजनिंग के रेगुलर क्लास स्टार्ट करने वाला हूँ, तो आप सभी से निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। फ्रेंड्स आपको मेरा क्लास अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए तथा उनका भी सहयोग दीजिए। धन्यवाद।